बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टार्ट करते हैं Katzung के चैप्टर नंबर सिक्स की पार्ट वन की वीडियो को। चैप्टर नंबर सिक्स में ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम का एक इंट्रोडक्शन सा है। फिर आगे चैप्टर नंबर सेवन से लेकर चैप्टर नंबर टेन तक हम लोग मेन ड्रग्स पढ़ेंगे जो कि ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम को रेगुलेट करने में रोल प्ले करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं जी ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम को। बेसिकली आपको पता है हमारा जो नर्वस सिस्टम है वो दो कैटेगरीज में क्लासीफाइड होता है। एक होता है हमारे पास सेंट्रल नर्वस सिस्टम जिसमें आपके पास फर्दर ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड आती है। दूसरा होता है जो कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम से मैसेजेस को लेकर बॉडी में जाता है और बॉडी से मैसेजेस को सेंट्रल नर्वस सिस्टम के पास लेके आता है, यानी कि कनेक्ट कर रहा होता है सेंट्रल नर्वस सिस्टम को बॉडी के साथ। उसको हम नाम देते हैं जी पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। अब ये पेरिफेरल नर्वस सिस्टम अगर तो सेंट्रल नर्वस सिस्टम से वॉलंटरी कंट्रोल वाले सिग्नल्स लेके जा रहा हो तो हम कहते हैं ये हो गया हमारे पास सोमैटिक, जिसमें आपके पास स्केलेटल मसल्स की कॉन्ट्रैक्शन वगैरह आती हैं। और अगर इनवॉलंटरी सिग्नल्स लेके जा रहा हो तो वो कहलाता है ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम। जिस तरह के वेजो कंस्ट्रक्शन के सिग्नल्स हो गए, वेजोडाइलेशन के हो गए, हार्ट रेट को बढ़ाने के, प्यूपिल को डायलेट करने के, ये सारा हमारे कंट्रोल में नहीं होता। ऐसी ना अगर मैं आपसे अपने प्यूपिल को डायलेट करो जानबूझ के, आप नहीं कर सकते। तो जो इनवॉलंटरी सिग्नल होते हैं वो होते हैं ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम के थ्रू। अब सिग्नल भी दो तरह के होते हैं, एक सिग्नल होते हैं जो कि सीएनएस से बॉडी की तरफ जाते हैं और एक होते हैं जो कि बॉडी से सीएनएस की तरफ आते हैं। तो जो सीएनएस से बॉडी की तरफ जाते हैं वो आपको पता है मोटर सिग्नल्स कहलाते हैं, और जो बॉडी से सेंसेशन रिसीव करके सीएनएस तक लेकर जाते हैं उनको हम सेंसरी फाइबर्स कहते हैं। तो दो तरह के फाइबर्स हो गए, एक मोटर फाइबर्स हो गए, एक सेंसरी फाइबर्स हो गए। मोटर फाइबर्स में आमतौर पर इनको हम ईफ्रेंट्स भी कहते हैं, ई से इफरेंट, ई से एग्जिट। तो ये सीएनएस से एग्जिट हो रहे होते हैं, हम इनको इफरेंट्स भी कह रहे होते हैं, और सेंसरी को हम आमतौर पर एफरेंट्स भी कह रहे होते हैं। मेनली पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम में मोटर फाइबर्स का मेन रोल होता है, यानी ज़्यादातर फाइबर्स जो होती हैं वो सीएनएस सिग्नल्स को लेके जा रहे होते हैं। बहुत चंद एक हम सेंसरी पढ़ेंगे, लेकिन ज़्यादातर काम जो हो रहा है वो आपके पास मोटर फाइबर्स ही डोमिनेट कर रहे होते हैं। ठीक होगी बात। <clears throat> अच्छा जी, अब ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम को हमने जो ये वो है जो कि हमने पढ़ना है। अब इसको हम लोग फर्दर डिवाइड करते हैं, इसकी फर्दर क्या डिवीजन हैं। एक होता है जी सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम, ये वो है जो कि फाइट और फ्लाइट रिस्पॉन्स में रोल प्ले करता है, वेजो कंस्ट्रिक्शन करवाता है, हार्ट रेट को इंक्रीज करता है, पीपल को डायलेट करता है, ठीक है जी। और दूसरा होता है फिर आपके पास पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम। अब पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम क्या करता है जी, ये आपके पास इसमें चीज़ों को नॉर्मलाइज करने में रोल प्ले करता है, हार्ट रेट को वापस नॉर्मल करता है, डाइजेशन को प्रमोट करता है, क्योंकि सिंपैथेटिक डाइजेशन रोकी होती है, ये डाइजेशन को प्रमोट करता है और वेजोडाइलेशन करता है, चीज़ों को वापस नॉर्मलाइज करता है। तो ये हमारे पास ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम की दो मेन डिवीजन हो गई। उसके अलावा एक और भी हिस्सा होता है जिसको कुछ लोग कहते हैं कि यार एएनएस में ही देख लो, मतलब सेमी ऑटोनॉमिक होता है, वो वो होता है एंटेरिक नर्वस सिस्टम, जो कि हमारी जीआईटी को इनर्वेट कर रहा होता है। तो चूंकि जीआईटी के इनर्वेशन की एक पूरी अपनी दुनिया है तो हमने उसको एक अलग बना दिया अभी enteric nervous system. Okay okay बात इसको अगर मैं थोड़ा मजीद इलेबोरेट करूँ तो आपको पता है हमारी जो जीआईटी होती है, यानी कि जिसमें सारा स्टमक इंटेस्टाइन्स वगैरह आती हैं, उसमें दरमियान में लुमेन होता है और उसकी वॉल में सबसे अंदर वाली लेयर हो गई आपके पास म्यूकोजा, फिर म्यूकोजा के बाहर आ गई आपके पास सब म्यूकोजा, फिर सब म्यूकोजा के बाद होती है मसल्स की लेयर, जिसमें अंदर हमारे पास ये वो सर्कुलर मसल्स होते हैं और बाहर हमारे पास लॉन्गिट्यूडनल मसल्स होते हैं, ठीक है। ये वाली लेयर आ गई और फिर सबसे ये मस्कुलरिस लेयर हो गई, सबसे बाहर आती है के बाद एडवेंटिशिया की लेयर। तो एक तो प्लेक्सिस मौजूद होता है जिसको हम कहते हैं सब म्यूकोजल प्लेक्सिस, ठीक है। सब म्यूकोजा में एक बाकायदा प्लेक्सिस होता है, उसको कहते हैं सब म्यूकोजल प्लेक्सिस। दूसरा आपके पास सर्कुलर और लॉन्गिट्यूडनल मसल के दरमियान एक अच्छा भला तगड़ा किस्म का होता है जिसको आप कहते हैं मायंटेरिक प्लेक्सिस या ऑरबैक्स प्लेक्सिस भी कहते हैं, ठीक है। बात तो ये दो तरह के प्लेक्सिस हमारे पास जीआईटी में मौजूद होते हैं जो कि जो कि ओवरऑल बना रहे होते हैं हमारे पास enteric nervous system. Okay okay बातें तो ये वो बातें जो कि यहाँ पे सारी लिखी हुई थी। Sympathetic nervous system, parasympathetic nervous system हमने डिस्कस कर लिया, एंटेरिक नर्वस सिस्टम डिस्कस कर लिया, फिर हमने मोटर और सेंसरी फाइबर्स को भी देख लिया। अब जनाबे वाली ये जो आपके पास पैरासिम्पैथेटिक या सिंपैथेटिक फाइबर्स हैं, ये जाहिर सी बात है अराइज तो सीएनएस से ही हो रही है ना, क्योंकि सीएनएस से निकलना है उन्होंने बॉडी तक मैसेज वगैरह को लेकर जाना है। तो अब हम देखते हैं कि ये सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम और पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम सीएनएस की किस जगह से अराइज हो रहे होते हैं। तो पहले हम देखेंगे सिंपैथेटिक पैरासिम्पैथेटिक को। पैरासिम्पैथेटिक के फाइबर्स एक तो अब देखो जाहिर सी बात है इन सब ने या ब्रेन से राइज होना है या स्पाइनल कॉर्ड से, तो मेनली स्पाइनल कॉर्ड से ये राइज होते हैं, सिर्फ कुछ है जो कि ब्रेन से राइज होंगे। ब्रेन में आपको पता है क्रेनियल नर्व्स होती हैं, बारह क्रेनियल नर्व पढ़ते हैं ना हम, तो उनमें से cranial nerve nuclei number three seven nine ten, इसको ऐसे ही बोलिए करो ताकि याद रह ले आपको, थ्री सेवन नाइन टेन, ठीक है। फ्लो में एक दो बार बोलोगे तो याद हो जाएगा। अब cranial nerve three seven nine ten से पैरासिम्पैथेटिक फाइबर्स निकलते हैं, तो हम कहते हैं कि पैरासिम्पैथेटिक फाइबर्स एक तो three seven nine ten cranial nerve nuclei से राइज होते हैं, ठीक है, और ये इस तरह से फिर बॉडी के पास जाते हैं। ये जो है ना ये वेगस नर्व होती है आमतौर पे, इसीलिए हम लोग वेगल स्टिमुलेशन भी कहते हैं पैरासिम्पैथेटिक स्टिमुलेशन को, क्योंकि अक्सर पैरासिम्पैथेटिक फाइबर्स होते हैं वो वेगस नर्व के थ्रू ही गुजर रहे होते हैं। अच्छा, वैसे एक इंटरेस्टिंग बात ये भी है कि जीआईटी से सेंसरी सिग्नल्स को भी पैरासिम्पैथेटिक फाइबर्स लेके तो वेगस नर्व के थ्रू ही जा रहे होते हैं। वो चूंकि जीआईटी उसको हम एंटेरिक नर्वस सिस्टम भी कहते हैं, लेकिन बहरहाल ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम के सेंसरी फाइबर्स होते हैं और वो भी वेगस नर्व के अंदर होते हैं। ओके, होगी बात। तो पैरासिम्पैथेटिक एक तो थ्री सेवन नाइन टेन से राइज हो गया, दूसरा हमारी स्पाइनल कॉर्ड का जो सैक्रल रीजन होता है उसमें S two S three S four यहाँ से भी राइज होते हैं हमारे पास पैरासिम्पैथेटिक फाइबर, जो कि पेल्विक नर्व के थ्रू जा रहे होते हैं, हमारे ब्लैडर वगैरह को और मुख्तलिफ जगह को ये इनर्वेट कर रहे होते हैं। तो ये तो होगी पैरासिम्पैथेटिक का ओरिजिन। फिर सिंपैथेटिक का ओरिजिन कहाँ से होता है? जो जनाबे वाले जो सिंपैथेटिक फाइबर्स होते हैं वो ओरिजिनेट हो रहे होते हैं स्पाइनल कॉर्ड का सारा थोरेसिक रीजन, यानी कि टी वन से लेकर T two three four five T twelve तक, और फिर उसके बाद पूरा लंबर रीजन एल वन से लेकर एल फाइव तक, इस सारी जगह से सिंपैथेटिक फाइबर्स निकल रहे होते हैं। ऐसा बात समझ में आ गई। अब जो भी फाइबर सेंट्रल नर्वस सिस्टम तक निकलते हैं और हमारे किसी भी ऑर्गन तक, किसी भी इफेक्टर तक जाते हैं, वो सारे फाइबर्स दो न्यूरॉन्स पे कंसिस्ट कर रहे होते हैं। किस तरह से होती है ये कहानी जनाबे वाली? जो पहला न्यूरॉन होता है उसकी आप देख सकते हैं सेल बॉडी यहाँ पे मौजूद है, यानी कि स्पाइनल कॉर्ड के अंदर मौजूद है, चाहे सिंपैथेटिक हो चाहे पैरासिम्पैथेटिक हो, सेल बॉडी अंदर मौजूद होती है। और फिर एक एक्सॉन निकलता है आपके सीएनएस में से, ये एक्सॉन निकला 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 और इसने जाके साइनैप्स फॉर्म कर दिया। साइनैप्स के बाद एक दूसरा न्यूरॉन होगा जो कि अपना एक्सॉन आगे लेके जाएगा इफेक्टर ऑर्गन तक। तो दो न्यूरॉन्स पर मुश्तमिल होती है जो सिग्नल आपके सीएनएस से लेके यहाँ तक जाते हैं, ठीक है। ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम के जो फाइबर्स हैं वो मोटर फाइबर सारे दो न्यूरॉन्स पर मुश्तमिल हैं।
इनमें से जॉनसन न्यूरॉन आपके साइनैप्स से पहले वाला है, यानी कि जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम से लेकर यहाँ तक आ रहा है, इसको हम कहते हैं प्री साइनेप्टिक न्यूरॉन। और जो इसके बाद वाला है इसको हम कहते हैं पोस्ट साइनेप्टिक न्यूरॉन। बड़ी ही आसान सी बात हो गई, ये हो गया आपके पास प्री साइनेप्टिक न्यूरॉन, ये हो गया आपके पास पोस्ट साइनेप्टिक न्यूरॉन। सिंपैथेटिक में भी ऐसे ही है और पैरासिम्पैथेटिक में भी ये हो गया pre sympathetic neuron, pre synaptic neuron, और ये हो गया पोस्ट साइनेप्टिक न्यूरॉन। जिस जगह पे साइनैप्स बनता है उस जगह पे आपको पता है पोस्ट साइनेप्टिक न्यूरॉन की सेल बॉडी भी मौजूद होती है। तो ये आपके पास सेल बॉडीज की एक्यूमुलेशन जहां भी होती है, आपको पता है पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में जहां भी सेल बॉडीज की एक्यूमुलेशन होती है हम उस जगह को नाम दे देते हैं गैंग्लिया। ठीक होगी बात। अब हम देखते हैं सिंपैथेटिक गैंग्लिया कहाँ पे होते हैं और पैरासिम्पैथेटिक गैंग्लिया कहाँ पे होते हैं। आमतौर पे जो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम है उसका न्यूरॉन जैसी सेंट्रल नर्वस सिस्टम से निकलता है, साथ ही थोड़ा दूर जाकर ही वो साइनैप्स फॉर्म कर लेता है। तो जो प्री साइनेप्टिक न्यूरॉन है वो ज़रा छोटा ही होता है। और ये जो गैंग्लियन होते हैं ये होते हैं आपके पास, आपने देखा होगा एनाटॉमी में हम डिस्कस करते हैं स्पाइनल कॉर्ड की साइड पे दो सिंपैथेटिक चेन्स चल रही होती हैं। हम वो जब स्टडी कर रहे होते हैं ना, तो ऐसे स्पाइनल कॉर्ड, मतलब ये अगर स्पाइनल कॉर्ड होती है तो साइड पे इस तरह के सिंपैथेटिक चेन बना देते थे हम लोग। नेटर की डायग्राम भी अगर आपको याद हो तो उसमें हम लोग इस तरह सिंपैथेटिक चेन होती हैं। तो ये बेसिकली गैंग्लियन या गैंग्लिया होते हैं किसके बना, सिंपैथेटिक फाइबर्स के। तो जो सिंपैथेटिक फाइबर होते हैं उसमें जो प्री साइनेप्टिक है वो सेंट्रल नर्वस सिस्टम से निकला और यहाँ पे आकर साइनैप्स कर दिया, और जो पोस्ट साइनेप्टिक है वो फिर पूरा लंबा किस्म का फाइबर होगा जो कि आपके इफेक्टर ऑर्गन तक पहुंचेगा। तो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम में प्री साइनेप्टिक छोटा सा होता है, पोस्ट साइनेप्टिक बहुत लंबा होता है। जबकि पैरासिम्पैथेटिक में जो पोस्ट साइन, अच्छा ये जो है ना गैंग्लिया, ये वो उसको एक नाम दे रहे हैं प्री वर्टिब्रल गैंग्लिया, जिसमें सीलियक गैंग्लिया वगैरह भी आ जाते हैं, वो चीज़ें भी होती हैं जो कि सिंपैथेटिक गैंग्लिया फॉर्म कर रही होती हैं। अच्छा, पैरासिम्पैथेटिक में जो फाइबर निकलता है इसमें प्री साइनेप्टिक फाइबर बेचारा पूरा ट्रेवल करता है और इफेक्टर ऑर्गन तक पहुंच जाता है। ठीक है, इफेक्टर ऑर्गन में जाके बस तकल्लुफ के तौर पे यहाँ पे साइनैप्स करता है और पोस्ट साइनेप्टिक न्यूरॉन जो है वो बस यहीं से निकल के यहीं पे इफेक्टर ऑर्गन पे इफेक्ट कर देगा। ठीक है, क्योंकि प्री साइनेप्टिक जाहिर बात है इफेक्टर ऑर्गन को तो नहीं ना इफेक्ट करना होता, तो ये पूरा रास्ता जाता है, लेकिन जाके फिर यहाँ पे ये कह लो कि एक सेल बॉडी होती है, छोटा सा गैंग्लिया होता है, तो आमतौर पे ऑर्गन के अंदर ही ये इस तरह से साइनैप्स फॉर्म कर रहा होता है। तो यानी कि पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम का प्री साइनेप्टिक फाइबर बहुत लंबा होता है, पोस्ट साइनेप्टिक बहुत छोटा, जबकि सिंपैथेटिक का प्री साइनेप्टिक बहुत छोटा होता है और पोस्ट साइनेप्टिक बहुत लंबा। अब अगर मैं आपसे कहूँ कि जी आपके पास जो अगर कोई नर्व है जिसमें आमतौर पे ये जा रहे हैं सिंपैथेटिक न्यूरॉन्स जा रहे हैं, तो इसका मतलब है अमूमन पोस्ट साइनेप्टिक न्यूरॉन्स ही जा रहे होंगे। और अगर मैं आपको कहूँ कि वेगस नर्व है या पेल्विक नर्व है जिसमें पैरासिम्पैथेटिक फाइबर जा रहे हैं, तो वो आमतौर पर आपके पास प्री साइनेप्टिक फाइबर्स ही होते हैं, क्योंकि पोस्ट साइनेप्टिक फाइबर तो ऐसी नर्व का तकल्लुफ होता ही है ना, वो तो सिर्फ ऐसे ही बस ऑर्गन के अंदर ही छोटे मोटे से होते हैं, ठीक है जी। तो यहाँ भी आप देख सकते हैं, उन्होंने दिखाया हुआ है कि जो प्री साइनेप्टिक न्यूरॉन है ये सारा रास्ता जा रहा है और यहाँ पर जाकर साइनेप्स हो रहा है, और इधर भी ऐसे ही है, बिल्कुल आखिर में जाकर साइनेप्स हो रहा है, जबकि सिंपैथेटिक में बहुत जल्दी साइनेप्स हो गया था। तो ये वाली बात हमारे पास कंप्लीट हो गई। ये बातें तो यहाँ पर उन्होंने सारी हमारे पास डिस्क्राइब की हुई थी। अच्छा, फिर वो एक और बात डिस्कस कर रहे हैं कि बाज़ औक़ात कुछ ऑर्गन्स में रिसेप्टर्स होते हैं लेकिन इनर्वेशन नहीं होती। इसका क्या मतलब हुआ कि भाई एक ऑर्गन है, मतलब कोई भी ऐसी जगह है, वहाँ पे आपके पास सिंपैथेटिक या पैरासिम्पैथेटिक न्यूरोट्रांसमीटर्स के लिए रिसेप्टर मौजूद है, लेकिन यहाँ तक कोई नर्व नहीं आ रही। तो आप पूछ रहे हो यार अगर नर्व ही नहीं आ रही तो इस रिसेप्टर के पास न्यूरोट्रांसमीटर आएगा कैसे? भाई वो न्यूरोट्रांसमीटर ब्लड के थ्रू आ जाता है, ठीक है। तो बहुत थोड़ी ऐसी जगह होती है, कुछ ब्लड वेसल्स हैं, यहाँ पर उन्होंने डिस्क्राइब किया हुआ है मस्करी, सॉरी बुक थोड़ी नीचे हो गई, आपको शायद नजर ना आ रहा हो, ये देखिएगा, muscarinic receptors on the endothelium of blood vessels. अब ब्लड वेसल्स में रिसेप्टर्स मौजूद हैं, यानी कि ब्लड वेसल्स में पैरासिम्पैथेटिक और सिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम इफेक्ट कर रहे होंगे, लेकिन इनर्वेशन नहीं होती। तो ब्लड वेसल्स में सिर्फ ब्लड के थ्रू ही आपके पास न्यूरोट्रांसमीटर आ रहे होते हैं। और दूसरा फिर वो कह रहे हैं some pre synaptic receptors on the nerve endings. Nerve endings में भी आपके पास कुछ प्री साइनेप्टिक रिसेप्टर्स होते हैं। अब ये हम देखेंगे किस तरह से होते हैं, बड़ी ये आगे जाके इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं। अच्छा, यहाँ पे एक बात उन्होंने लिखी हुई है कि कुछ रिसर्चर्स के मुताबिक ये जो S two, S three, S four से निकलने वाले फाइबर्स हैं ये भी सिंपैथेटिक फाइबर्स होते हैं, ऑल्दो हैं ये सिमिलर पैरासिम्पैथेटिक से ही, यानी कि इनका प्री सिनेप्टिक लंबा होगा, इनका जो न्यूरोट्रांसमीटर है वो एसिटाइलकोलिन ही होगा, लेकिन सिंपैथेटिक फाइबर्स होते हैं। तो कुछ कहते हैं कि जो सैक्रल फाइबर्स है ये सिंपैथेटिक कोलिनर्जिक फाइबर्स हैं, लेकिन अभी तक जो मेन हमारी सोच है वो यही है कि ये पैरासिम्पैथेटिक फाइबर्स होते हैं। तो आप अपनी मेन सोच भी रहें, आपको इतना डेविएट होने की जरूरत नहीं है। ओके ओके बात। अब हम डिस्कस करते हैं neurotransmitters of the autonomic nervous system. अभी तक हमने जो बात समझी है वो ये समझी है कि ये हो गया हमारे पास मिसाल के तौर पे सेंट्रल नर्वस सिस्टम, और ये आगे हमारे पास मुख्तलिफ ऑर्गन्स हैं, मुख्तलिफ जगह हैं जिसको इसने इफ़ेक्ट करना है, ठीक है। ये हो गए हमारे पास ऑर्गन्स। सेंट्रल नर्वस सिस्टम में सेल बॉडीज़ होती हैं, पैरासिम्पैथेटिक की भी, सिंपैथेटिक की भी, सारों की जो सेल बॉडीज़ है वो सेंट्रल नर्वस सिस्टम में होती हैं, यानी कि स्पाइनल कॉर्ड में या ब्रेन के अंदर होती हैं। अब मैं कहता हूँ कि जी ये वाले जो है ना, ये पी, ये पैरासिम्पैथेटिक है और बाकी तीन जो है ये सिंपैथेटिक है। ओके ओके बात। या ऐसा करते हैं कि जो सिंपैथेटिक है उनको मैं ऑरेंज कलर का कर देता हूँ, ये सारे हो गए सिंपैथेटिक, सही है। जो पैरासिम्पैथेटिक होते हैं वो हमने डिस्कस कर लिया है कि पूरा रास्ता जाते हैं और बिल्कुल ऑर्गन के टिश्यू में जाके ये साइनैप्स फॉर्म करते हैं, ठीक है। पैरासिम्पैथेटिक की हमने ये रूटीन पढ़ ली, ये ऐसे पूरा रास्ता जाते हैं और यहाँ पर जाके ये साइनैप्स फॉर्म कर लेते हैं। ओके ओके बात।
और जो सिंपैथेटिक है उनको हमने कहा था कि वो यहीं पे जल्दी ही सिनैप्स फॉर्म कर लेते हैं। ये इस तरह से हो गया आपके पास सिंपैथेटिक। और फिर जो पोस्ट साइनेप्टिक न्यूरॉन होता है वो पूरा आगे ऑर्गन तक जा रहा होता है। ये हमने सिंपैथेटिक का देख लिया। ओके होगी बात। अब जनाबे वाली दो तरह के न्यूरोट्रांसमीटर्स मेनली दो तरह के होते हैं। एक होता है आपके पास एसिटाइल कोलिन, जो एसिटाइल कोलिन के रिसेप्टर्स होते हैं उनको हम कहते हैं कोलिनर्जिक रिसेप्टर्स। ठीक हो गई बात। फाइबर्स को भी आमतौर पे कोलिनर्जिक फाइबर्स कहते हैं। ठीक है, तो अमूमन पैरा बल्कि अभी बात बताता हूँ। पहला न्यूरोट्रांसमीटर ये हो गया एसिटाइल कोलिन। दूसरा न्यूरोट्रांसमीटर होते हैं आपके पास एपिनेफ्रिन और नॉर एपिनेफ्रिन, ठीक है, जिनको हम कैटिकोलामाइंस भी कहते हैं। ठीक है, अमूमन इसको हम नॉर एपिनेफ्रिन ही लिखते हैं, डोमिनेंट रोल उसी का आ रहा होता है। सबसे पहले देखते हैं एसिटाइल कोलिन को। एसिटाइल कोलिन से के थ्रू जो ट्रांसमिशन होती है, यानी कि जिस साइनेप्स में एसिटाइल कोलिन होगी उसको हम कोलिनर्जिक ट्रांसमिशन भी कहते हैं। मैंने आपको बताया इसके रिसेप्टर को कोलिनर्जिक रिसेप्टर भी कहते हैं। अब एसिटाइल कोलिन कौन कौन सी जगह पे मौजूद है? नंबर एक, सारे जो गैंग्लियन है ना, यानी कि जो प्री साइनेप्टिक फाइबर्स जो वहाँ पे प्री साइनेप्टिक फाइबर्स जो रिलीज करते हैं वो एसिटाइल कोलिन है। चाहे पैरासिम्पैथेटिक के प्री साइनेप्टिक फाइबर्स हों, चाहे सिंपैथेटिक के प्री साइनेप्टिक फाइबर्स हों, वो एसिटाइल कोलिन ही रिलीज कर रहे होते हैं। तो इसका मतलब है यहाँ भी एसिटाइल कोलिन होगी, यहाँ भी एसिटाइल कोलिन होगी, यहाँ भी एसिटाइल कोलिन होगी और यहाँ भी एसिटाइल कोलिन होगी। तो सबके जो प्री साइनेप्टिक फाइबर्स हैं वो क्या रिलीज करते हैं? एसिटाइल कोलिन। पैरासिम्पैथेटिक के जो पोस्ट साइनेप्टिक फाइबर्स हैं वो भी एसिटाइल कोलिन ही फॉर्म कर रहे होते हैं, यानी कि उनके जो इफेक्टर्स हैं, यानी कि कह लो जो ऑर्गन है उसके पास भी जो रिसेप्टर है वो एसिटाइल कोलिन का ही होता है। तो ये आपके पास acetyl choline, acetyl choline, acetyl choline हो गई। तो पैरासिम्पैथेटिक के तो दोनों फाइबर्स एसिटाइल कोलिन ही रिलीज करते हैं, और सिंपैथेटिक के भी जो पहले वाले फाइबर्स होते हैं यानी कि प्री साइनेप्टिक फाइबर्स वो एसिटाइल कोलिन ही रिलीज करते हैं। अच्छा, चूंकि पैरासिम्पैथेटिक के दोनों फाइबर्स एसिटाइल कोलिन रिलीज कर रहे हैं, हम इनको नाम देते हैं कोलिनर्जिक फाइबर्स। ठीक है, तो अगर वो कभी कहें कोलिनर्जिक फाइबर्स तो उससे मुराद पैरासिम्पैथेटिक फाइबर्स होता है, या बेसिकली उससे मुराद वो वाले फाइबर्स होते हैं जिनके post synaptic neurons acetylcholine release कर रहे हो। क्योंकि प्री साइनेप्टिक तो सबके ही कर रहे हैं ना, उसको तो गोली मारो। जिसके पोस्ट साइनेप्टिक न्यूरॉन्स एसिटाइलकोलिन को रिलीज कर रहे हो उनको हम कहते हैं कोलिनर्जिक फाइबर्स, और जिसके post synaptic neurons norepinephrine release कर रहे हो उसको हम कहते हैं एड्रीनर्जिक फाइबर्स। तो आमतौर पर जो सिंपैथेटिक फाइबर्स होते हैं वो एड्रीनर्जिक फाइबर्स होते हैं, कुछ एक्सेप्शन इसमें भी हैं। बहरहाल तो हमने कहा था जी एसिटाइल कोलिन सारे प्री साइनेप्टिक फाइबर्स रिलीज करते हैं, चाहे वो सिंपैथेटिक हो चाहे वो पैरासिम्पैथेटिक हो। उसके अलावा एसिटाइल कोलिन आपके पैरासिम्पैथेटिक के पोस्ट साइनेप्टिक न्यूरॉन्स भी एसिटाइल कोलिन ही रिलीज करेंगे। मजे की बात यह है कि सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम के भी कुछ post synaptic neurons acetylcholine release करते हैं। खास तौर पे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो स्वेट ग्लैंड्स को इनर्वेशन मिल रही होती है ना, स्वेट ग्लैंड्स वाले सिंपैथेटिक फाइबर्स भी एसिटाइल कोलिन को रिलीज़ करते हैं। तो ये हम कहते हैं कि कुछ सिंपैथेटिक फाइबर्स भी कोलिनर्जिक फाइबर्स होते हैं। ओके होगी बात। तो इन चीज़ों को भी आगे जाके हम दोबारा देख लेंगे जी। तो एसिटाइल कोलिन के बारे में अभी कुछ कुछ पता चल चुका है और बाकी रह गया नॉरएपिनेफ्रिन। तो कॉमन सेंस की बात है कि सिंपैथेटिक के पोस्ट गैंग्लियोनिक फाइबर्स जो होते हैं या पोस्ट साइनेप्टिक फाइबर्स जो होते हैं वो आमतौर पे नॉरएपिनेफ्रिन रिलीज़ कर रहे होते हैं। कुछ एक्सेप्शन हैं, मैंने बताया स्वेट ग्लैंड के नहीं करते, लेकिन ज़्यादातर सिंपैथेटिक के पोस्ट साइनेप्टिक जो होते हैं वो नॉरएपिनेफ्रिन को रिलीज़ कर रहे होते हैं। ओके होगी बात। अब एक दिलचस्प बात और सुनो, ये तो हम पढ़ रहे हैं ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम, एक होता है सोमैटिक नर्वस सिस्टम, ये भी होता है ना आपके पास जो आपके स्केलेटल मसल्स को इनर्वेशन कर रहा होता है, सही होगी ना बात। तो स्केलेटल मसल्स की जो इनर्वेशन है वो भी आमतौर पे, यानी कि वहाँ पे जो न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज होता है वो भी आमतौर पे एसिटाइल कोलिन ही होता है। स्केलेटल मसल्स में भी आमतौर पे, ये मैंने स्केलेटल मसल बना दिया है, यहाँ पे भी आमतौर पे एसिटाइल कोलिन रिलीज होता है, स्केलेटल मसल। ओके ओके बात, यहाँ भी एसिटाइल कोलिन रिलीज हो रहा है। तो एसिटाइल कोलिन बहुत डोमिनेंट है, सिर्फ सिंपैथेटिक के कुछ पोस्ट साइनेप्टिक होते हैं जो कि नॉरएपिनेफ्रिन को रिलीज कर रहे होते हैं, या कह लो सिंपैथेटिक के ज़्यादातर पोस्ट साइनेप्टिक नॉरएपिनेफ्रिन रिलीज करते हैं, बाकी सारे तकरीबन एसिटाइल कोलिन ही रिलीज कर रहे हैं। अब हम एसिटाइल कोलिन को थोड़ा सा फर्दर पढ़ेंगे। ये हमने कोलिनर्जिक ट्रांसमिशन को डिस्कस कर लिया है। एसिटाइल कोलिन का सिंथेसिस, रिलीज, इन चीज़ों को इस डायग्राम से आप बहुत अच्छा समझ सकते हैं। इस डायग्राम को अगर आप स्कैन कर लेना तो फिर चाहे आपको वो थ्योरी पढ़ने की जरूरत भी नहीं है। इस डायग्राम में क्या है वाली, सबसे पहले देखते हैं एसिटाइल कोलिन बनती कैसे है। सेल के बाहर से कोलिन आती है और सेल का माइटोकॉन्ड्रिया बनाता है एसिटाइल को ए, ठीक है। सेल के बाहर से कोलिन आई और सेल के इधर माइटोकॉन्ड्रिया से आया एसिटाइल को ए, इन दोनों को मिला के हमारे पास एंजाइम का नाम है कोलिन एसिटाइल ट्रांसफरेज, ठीक है। ये कोलिन एसिटाइल ट्रांसफरेज एसिटाइल कोलिन को फॉर्म करता है। एसिटाइल कोलिन के लिए सेल के बाहर से कोलिन आई, माइटोकॉन्ड्रिया से एसिटाइल को ए आया, कोलिन एसिटाइल ट्रांसफरेज ने एसिटाइल कोलिन बना दी। अब ये एसिटाइल कोलिन जो है वो वेसिकल्स के अंदर स्टोर की जाती है, क्योंकि आपको पता है न्यूरोट्रांसमीटर जो होता है वो वेसिकल्स के अंदर मौजूद होता है, तो इसको वेसिकल के अंदर घुसाया जाता है। ये आपके पास वेसिकल के अंदर घुस गई। फिर उसके बाद ये एसिटाइल कोलिन रिलीज होती है। रिलीज कैसे होती है जनाब, अब ये भी इंटरेस्टिंग बात है। आमतौर पे जब आपके पास वो एक्शन पोटेंशियल आता है, ये आपके पास नर्व टर्मिनल है ना, तो इस नर्व टर्मिनल में कोई एक्शन पोटेंशियल आएगा। जब यहाँ पे एक्शन पोटेंशियल आएगा, सोडियम पोटेशियम एटीपीएस, सोडियम के इन्फ्लक्स की वजह से आपको पता है एक्शन पोटेंशियल होता है। जब एक्शन पोटेंशियल आता है तो वहाँ पे कैल्शियम चैनल्स की ओपनिंग होती है। अब जैसे ही कैल्शियम चैनल्स की ओपनिंग होती है तो आपके पास कैल्शियम की एंट्री होती है सेल टर्मिनल के अंदर, न्यूरॉन टर्मिनल के अंदर। ये कैल्शियम की एंट्री जो होती है वो रिलीज ऑफ वेसिकल करवाती है। अब ज़रा सी इंटरेस्टिंग बात है, ये हम लोग फिजियोलॉजी में डॉकिंग मैकेनिज्म पढ़ते हैं, जो कि गिनोंग वगैरह में लिखा हुआ है, गाइटन में इतना ऐसा नहीं लिखा हुआ। अब ये आपके पास सेल है ना, सेल के अंदर आपके पास स्नेयर प्रोटीन्स होती हैं। अब होता पता क्या है, ये है ना वेसिकल, वेसिकल के ऊपर लगी होती है आप समझ लो जी वी स्नेयर प्रोटीन, ठीक है। वेसिकल से वी, तो ये आसान होगा याद करना आपके लिए, वी स्नेयर प्रोटीन। और जो आपके पास ये रिसेप्टर मौजूद है या कह लो कि जो मेम्ब्रेन मौजूद है उस पर भी कुछ प्रोटीन्स होती हैं जिनको हम नाम देते हैं टी स्नेयर प्रोटीन्स। सही के बाद दो तरह के प्रोटीन हो गई, एक हो गई वी स्नेयर, एक हो गई टी स्नेयर। जब कैल्शियम की एंट्री होती है तो कैल्शियम इसको उसके पास लेके जाता है। जब ये पास लेके जाएगा तो ये वी स्नेयर जो है ये टी स्नेयर पे अटैच होगी, और जब ये वी स्नेयर टी स्नेयर पे अटैच होती है तो यहाँ से मेम्ब्रेन खुलती है और ये जो ये जो वेसिकल है ये यहाँ पे जाके अपने अंदर मौजूद न्यूरोट्रांसमीटर को रिलीज कर देती है। तो ये है ओवरऑल मैकेनिज्म ऑफ रिलीज। सही होगी बात। तो ये वाली बातें जो है वो उन्होंने यहाँ पे आपको एक्सप्लेन की हुई थी। स्नेयर क्या होता है, फिर वी स्नेयर लगा हुआ होता है, टी स्नेयर लगा हुआ होता है। उन्होंने उसको ऑल्दो उसको लॉन्ग फॉर्म भी बताई हुई है कि भाई स्नेयर का पूरा मतलब होता है soluble and blah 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 blah, लेकिन आप सिर्फ स्नेयर भी लिखते हैं और स्नेयर भी कहते हैं चीज़ों को, तो that is more than sufficient. Okay okay बात। अब ये तो हमने पूरा प्रोसेस पढ़ लिया एसिटाइलकोलिन के रिलीज होने का। अब कौन कौन से ड्रग्स किस किस चीज़ को इफेक्ट कर रहे होते हैं। पहली तो बात यह है कि जो एसिटाइलकोलिन की फॉर्मेशन है ना, इस पूरी फॉर्मेशन में अगर आपसे पूछूं कि रेट लिमिटिंग स्टेप क्या है, तो रेट लिमिटिंग स्टेप होता है कोलिन की एंट्री, ठीक है। यानी कि अगर हम इस स्टेप को रोक देंगे तो एसिटाइलकोलिन का सिंथेसिस काफ़ी हद तक बेचारा रुक जाएगा। तो कोलिन की एंट्री को इनहिबिट करता है हेमीकोलिनियम। नाम याद करना आसान है ना, कोलिन को आधा कर देगा तो हेमीकोलिनियम, ठीक है, गेटिंग it. तो हेमीकोलिनियम कोलिन की एंट्री को रोकता है। फिर जब अगर कोलिन बन गया है यहाँ पे, तो कोलिन को वेसिकल के अंदर स्टोर होने से रोकता है वेसेमिकोल। आसान बात होगी, वेसिकल वेसेमिकोल, तो कोलिन को वेसिकल का या इस कोलिन को वेसिकल के अंदर से वेसेमिकोल रोकता है। और फिर वो जो वी स्नेयर टी स्नेयर की पूरी कहानी थी, उस कहानी के थ्रू ये जो रिलीज हो रहा था, इस रिलीज को इनहिबिट करता है आपका बॉटुलिनम टॉक्सिन। हम लोग जब माइक्रो पढ़ेंगे तो वहां पे भी आप लोग देखेंगे कि बॉटुलिनम टॉक्सिन जो कि क्लॉस्ट्रीडियम बॉटुलिनम से निकलता है, वो खासतौर पे स्नेयर प्रोटीन्स को इनहिबिट कर रहा होता है। एनीवेज पहले ये बॉटुलिनम टॉक्सिन होता है जो इसके रिलीज को रोकता है। यहाँ तो बात समझ में आ गई। तो तीन ड्रग्स पढ़ ली हमने, हेमिकोलिनियम कोलिन की एंट्री को रोकेगा, वेसेमिकोल वेसिकल के अंदर जाने से रोकेगा और बॉटुलिनम इसके रिलीज को रोकेगा। जब एसिटाइलकोलिन आपके साइनैप्स में आ जाता है, जाहिर सी बात है वो फिर आगे जो साइनैप्स के बाद मेम्ब्रेन होती है जिसको हम पोस्ट साइनैप्टिक मेम्ब्रेन कहते हैं, पोस्ट साइनैप्टिक न्यूरॉन कहते हैं, उस पोस्ट साइनैप्टिक मेम्ब्रेन पे कोलिनर्जिक रिसेप्टर्स पे लगेगा और वहां पे एक्शन पोटेंशियल को जनरेट कर देगा। लेकिन इस एसिटाइलकोलिन को यहाँ से खत्म भी तो करना ना, वरना तो ये करी जाएगा करी जाएगा एक्टिवेट। तो इसको खत्म करने के लिए एक एंजाइम होता है एसिटाइलकोलिनेस्टरेज एंजाइम, जो इसको तोड़ के इसमें से कोलिन और एसिटेट बना देता है। बात समझ आ गई? एसिटाइलकोलिनेस्टरेज एंजाइम इसको तोड़ता है और कोलिन और एसिटेट बना देता है। ये जो कोलिन है ये आपको पता है वापस सेल के अंदर एंटर हो जाती है।
लेकिन उसकी एंट्री को ऑल्दो हेमिकोलिनियम जब इनहिबिट कर रहा था, तो ये हो गया एसिटाइलकोलिन का मुस्तकबिल। अब एसिटाइलकोलिनेस्ट्रेज को इनहिबिट करने वाले ड्रग भी होते हैं हमारे पास, एसिटाइलकोलिनेस्ट्रेज इनहिबिटर्स कहते हैं उनको हम, जिसमें नियोस्टिग्माइन वगैरह आते हैं। ये भी इंपॉर्टेंट है, ये आगे जाके हम लोग इंशाल्लाह जब चैप्टर सेवन से चैप्टर टेन तक पढ़ेंगे तो वहाँ पे हम इन चीज़ों को डिस्कस करेंगे। ओके ओके बात। तो यहाँ पे मोरल जो बातें उन्होंने लिखी हुई थी ना, वो सारी बातें हमने आपके साथ डिस्कस कर ली हैं। बॉटुलिनम टॉक्सिन क्या कर रहा है। अब ये जो ड्रग्स हमने पढ़े, हेमिकोलिनियम, विजामिकोल, बॉटुलिनम और ये एसिटाइलकोलिनेस्ट्रेज इनहिबिटर्स, ये ड्रग्स फार्माकोलॉजी में कितने इंपॉर्टेंट है? जवाब है ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। क्यों नहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंट? क्योंकि अगर आपने एसिटाइलकोलिन के सिंथेसिस को रोक दिया तो किसी कोई एक इफेक्ट नहीं आएगा, पूरी बॉडी में बहुत सारे इफेक्ट्स आ जाएंगे। मिसाल के तौर पे हम चाह रहे थे कि एसिटाइलकोलिन से सिर्फ पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम को इनहिबिट करें, लेकिन एसिटाइलकोलिन से सिंपैथेटिक के भी ये वाले फाइबर्स इनहिबिट हो जाएंगे, एसिटाइलकोलिन से स्केलेटल मसल में भी इनहिबिट हो जाएंगे। तो एसिटाइलकोलिन इतनी फैली हुई है, इतनी ज़्यादा जगह पे काम कर रही होती है कि एसिटाइलकोलिन को इनहिबिट करने वाले ड्रग्स हम आमतौर पर नहीं देते, क्योंकि उन्हें पूरी बॉडी में इफेक्ट्स आ जाते हैं, हम उस तरह के इफेक्ट्स कभी भी नहीं चाहते। हाँ अलबत्ता ये जो बॉटुलिनम टॉक्सिन है ना, ये हम कभी कभी दे देते हैं, क्योंकि बॉटुलिनम टॉक्सिन जो है ना वो थोड़ा मोटा मॉलिक्यूल है, वो पूरी बॉडी में फैलता नहीं, तो अगर उसका यहाँ पे इंजेक्शन लगाते हैं ना तो वो कुछ लोकलाइज्ड इफेक्ट्स प्रोड्यूस करता है, इसी जगह पे खास इफेक्ट प्रोड्यूस करता है, बहुत ज़्यादा बॉडी में फैलता नहीं है। तो इसलिए बॉटुलिनम टॉक्सिन थोड़ा बहुत हम इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन बाकी विजामिकोल हेमिकोलिनियम को इतना ऐसा हम लोग यूज़ नहीं करते। हाँ एसिटाइलकोलिनेस्ट्रेज इनहिबिटर्स जो है ना, ये क्योंकि ये बाहर का चक्कर है, ये हम लोग ये फार्माकोलॉजिकली इंपॉर्टेंट है, ये आगे हम लोग पढ़ेंगे, ठीक। तो ये हमारे पास बातें कंप्लीट हो गई जो यहाँ पे लिखी हुई थी। नेक्स्ट आता है हमारे पास एड्रीनर्जिक ट्रांसमिशन। एड्रीनर्जिक ट्रांसमिशन से क्या समझ समझ आएगी आपको? ज़्यादातर ये सिंपैथेटिक ट्रांसमिशन होती है, ये वो ट्रांसमिशन जो कि नॉर एपिनेफ्रिन के थ्रू हो रही है। अब सारी सिंपैथेटिक ट्रांसमिशन यानी कि सारे sympathetic post synaptic neurons norepinephrine ही रिलीज कर रहे होते हैं, एक्सेप्ट स्वेट ग्लैंड वगैरह, ठीक है। और प्रॉब्ली कुछ वो कह रहे हैं सिंपैथेटिक फाइबर भी होते हैं जो कि और चीज़ें रिलीज कर रहे होते हैं। तो जैसे हमने कोलिनर्जिक पूरी पढ़ी है, उसी तरह हम एड्रीनर्जिक भी पढ़ लेंगे, या नॉन एड्रीनर्जिक कह लो। अच्छा जी, नॉन एड्रीनर्जिक क्योंकि नॉर एपिनेफ्रिन का जिक्र करें तो वो उसका जिक्र करें, लेकिन वैसे ट्रांसमिशन का नाम एड्रीनर्जिक ट्रांसमिशन ही होता है। ये बनी थी आपके पास कोलिन और एसिटाइलकोलिन से। यहाँ पे टायरोसिन की हाइड्रोक्सिलेशन होती है with the help of tyrosine hydroxylase, ठीक है। पहले तो बात ये टायरोसिन सेल के बाहर से आएगा, फिर टायरोसिन हाइड्रोक्सिलेज उसकी हाइड्रोक्सिलेशन करवाएगा और बना देगा डोपा, ठीक हो के बाद फिर डोपा की डी कार्बोक्सिलेशन होगी और इससे बन जाएगा डोपामीन, ठीक है। फिर ये डोपामीन खास vesicular monoamine transporters, V MAT कहते हैं उनको हम, ये लिखा हुआ है vesicular monoamine transporters, vesicular monoamine transporters के थ्रू ये जाएगा वेसिकल के अंदर, सही हो गया। और फिर ये वेसिकल रिलीज होगी, बिल्कुल वैसे ही जैसे कैल्शियम आया था, we snare T snare करते कराते नॉरएपिनेफ्रिन का हो गया रिलीज।
फिर आगे इस नॉरएपिनेफ्रिन से क्या सलूक होगा? एसिटाइलकोलिन से क्या हुआ था, इसका ब्रेक डाउन कर दिया था हमने कोलिनो एसिटेट में। नॉरएपिनेफ्रिन का ब्रेक डाउन नहीं होता, ये डिफरेंट चीज़ है। नॉरएपिनेफ्रिन या तो आपके पास डिफ्यूज हो जाती है, यानी कि इस सिनैप्टिक क्लेफ्ट में से निकल जाती है बॉडी में इधर उधर। जब वो सिनैप्टिक क्लेफ्ट में से निकल जाएगी बॉडी में इधर उधर, फिर बॉडी जो है वो उसको तोड़ देगी। कैसे तोड़ेगी? माओ से, यानी कि मोनोअमाइन ऑक्सीडेज ऑक्सीडेज से, या फिर कॉम्प्ट से। सही के बाद यानी कि कैटेकोल ओ मिथाइल ट्रांसफरेज, इनके थ्रू हम लोगों को तोड़ देते हैं। और वैसे नॉरएपिनेफ्रिन वापस भी चली जाती है। तो ये जो नॉरएपिनेफ्रिन है इसके साथ दो तरीके काम हो जाते हैं, या इसका री अपटेक हो जाएगा या ये डिफ्यूज हो जाएगी। ये सिनैप्टिक क्लेफ्ट में मेटाबोलाइज नहीं होगी। ओके होगी बात। तो नॉरएपिनेफ्रिन वाली या इसका रीटेक हो गया या ये डिफ्यूज हो गई है। अब हम देखते हैं कि किस तरह से ड्रग्स हैं जो कि इसको भी इफेक्ट कर रहे होते हैं। पहली बात, यहाँ पे हमने कहा था कोलिन की जो एंट्री थी वो बड़ा रेट लिमिटिंग स्टेप था। यहाँ पर टायरोसिन की एंट्री ऐसा कोई रेट लिमिटिंग स्टेप नहीं है, लेकिन टायरोसिन की जो सिंथेसिस है वो टायरोसिन हाइड्रोक्सिलेज इनहिबिट होता है मेट टायरोसिन से। ठीक है, टायरोसिन को मिटाने का काम किया हुआ है, नाम या, नाम याद करने के लिए बता रहा हूँ, मेट टायरोसिन। ठीक के बाद मी टायरोसिन कह लो आप, तो मी टायरोसिन ने टायरोसिन हाइड्रोक्सिलेज को इनहिबिट कर दिया। फिर डोपामीन को अंदर रिजर्वायर होने से रोकने के लिए होती है रेजरपाइन। वहाँ पे वेसिकल में जाने से रोक रही थी वेजेमिकोल, यहाँ पे वैसे तो वेसिकल में जाने से रोक रही है, लेकिन मैं सिर्फ फर्क टर्म यूज कर रहा हूँ ताकि ड्रग का नाम याद करना आसान हो जाए। रिजर्वायर होने से कौन रोक रहा है? वेजेमिको, रेजरपाइन। ठीक है जी। एक और मजे की बात यह भी है कि ये जो डोपामीन बन रही होती है ना, ये इधर आपके पास मुख्तलिफ जगहों पे मोनोअमाइन ऑक्सीडेज जो होते हैं वो इस डोपामीन को कुछ ना कुछ इनहिबिट भी करते हैं, कुछ ना कुछ डोपामीन को ब्रेक डाउन भी करते हैं। तो जो डोपामीन होती है सेल के अंदर वो या तो वेसिकल में चली जाती है या मोनोअमाइन ऑक्सीडेज जो है वो उसको तोड़ देता है। तो अगर आप मोनोअमाइन ऑक्सीडेज इनहिबिटर्स दे रहे हो किसी इंसान को, तो उस इंसान के अंदर डोपामीन ज़्यादा बनना शुरू हो जाएगी, उसकी वेसिकल्स में ज़्यादा डोपामीन स्टोर होगी, क्योंकि आम तौर पे मोनोअमाइन ऑक्सीडेज उसको तोड़ता था, अब आपने मोनोअमाइन ऑक्सीडेज इनहिबिटर्स दे दिए हुए हैं। ओके ओके बात, रेजरपाइन भी हो गया। यहाँ पे एज सच बॉटुलिनम टॉक्सिन मतलब नहीं काम कर पाते जैसे कि यहाँ पे कर रहे थे। नॉरएपिनेफ्रिन के केस में ग्वानेथिडीन होती है जो कि रिलीज को रोकती है। ठीक है, रिलीज होने से रोकना, नाम ऐसे याद कर जाते जिस तरह माँ बाप बच्चों को गोवा जाने से रोकते हैं ना और कहते हैं बेटा गोवा नहीं जाना, गोवा बीच है ना उधर इंडिया में, तो वो कहते हैं गोवा नहीं जाना, तो उसी तरह गोवानीथिडीन नॉरएपिनेफ्रिन को रिलीज होने से रोकता है। और नॉरएपिनेफ्रिन को जो वापस री अपटेक है उसको रोकने के लिए कोकेन वगैरह होते हैं। तो ये हमने सारे ड्रग्स स्टडी कर लिए हैं। ये वाले ड्रग्स फार्माकोलॉजी में निस्बतन ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम के तो बड़े पर्टिकुलर इफेक्ट्स, मतलब अगर हम नॉरएपिनेफ्रिन को रोकें तो नॉरएपिनेफ्रिन तो सिर्फ सिंपैथेटिक में ही काम कर रही थी ना, तो अगर हम नॉरएपिनेफ्रिन को रोकते हैं तो आपके पास सिंपैथेटिक यानी कि ये हाइपरटेंशन वगैरह ट्रीट हो जाता है। तो हाइपरटेंशन को ट्रीट करने के लिए हम लोग ये ड्रग्स यूज़ करते हैं। आप लोग आगे जाकर पढ़ेंगे ग्वानेथिडीन और रेजरपाइन तो खासतौर पर एंटी हाइपरटेंसिव का जो चैप्टर है, मेरे ख्याल चैप्टर नंबर इलेवन, उसमें आप लोग डिटेल से स्टडी भी करेंगे दोनों ड्रग्स को।
ओके ओके बात। अच्छा, फिर एक और बात भी उन्होंने की हुई है कि ये जो आपके सेल के बाहर मैंने आपको बताया ना माओ और कॉम्प्ट होते हैं जो कि नॉरएपिनेफ्रिन को तोड़ते हैं, तो हम कई दफ़ा इनहिबिशन ऑफ कॉम्प्ट भी करवाते हैं पार्किंसंस डिजीज़ में। ये बात भी समझ में आ गई। मजीद अगर मैं ब्रेकडाउन के बारे में आपसे बातें करूं तो ये नॉरएपिनेफ्रिन जब भी रिलीज़ होती है तो दो फ्यूचर हो सकते हैं उसके, या उसका रीअपटेक हो जाएगा या डिफ्यूजन हो जाएगी, ये तो बात रिपीट कर रहा हूँ मैं। अब जो डिफ्यूजन होगी वो डिफ्यूजन वाले को फिर हम तोड़ते हैं, मेटाबोलाइज करते हैं। जब मेटाबोलाइज करेंगे ज़ाहिर बात है उसके कुछ ना कुछ प्रोडक्ट्स बनेंगे, कुछ ना कुछ चीज़ें होंगी जो कि बॉडी एक्सक्रीट करती है। ओके, क्या प्रोडक्ट्स होती हैं उसमें आपके पास ये आ गया मेटा, नज़र आ रहा है ना आपको, हाँ, उसमें मेटानेफ्रिन आ गई, नॉर मेटानेफ्रिन आ गई, ये प्रोडक्ट्स आ गई। तो कई दफ़ा हम लोग यूरिन में इन प्रोडक्ट्स की कंसंट्रेशन को मेजर करते हैं और उससे हमें आइडिया होता है कि बॉडी में कितनी नॉरएपिनेफ्रिन बन रही है, क्योंकि बॉडी में जितनी नॉरएपिनेफ्रिन बनेगी उतनी ज़्यादा नॉरएपिनेफ्रिन डिफ्यूज होगी, उतनी ज़्यादा ये मेटाबोलाइट्स यूरिन में निकलेंगे। तो वो कह रहे हैं डिटर्मिनेशन ऑफ 24 आवर एक्सक्रीशन से हमें पता लग जाता है कि नॉरएपिनेफ्रिन कितनी है। अगर ये बहुत ज़्यादा आ रहे हो तो हमें पता चलता है कुछ कंडीशन जैसे कि ये फियोसाइटोक्रोमा वगैरह हो गए या कोई एड्रिनल ग्लैंड्स के प्रॉब्लम्स हो गए, तो हमें पता चल जाता है कि यार इस बंदे में कोई प्रॉब्लम चल रहा है। ओके के बाद तो ये वो बातें थी जो सारी यहाँ तक उन्होंने डिस्क्राइब की हुई थी। नेक्स्ट आती है आपके पास को ट्रांसमीटर्स। को ट्रांसमीटर्स में बात सिर्फ ये है कि इसमें नॉरएपिनेफ्रिन के अलावा और इसमें एसिटाइलकोलिन के अलावा बाज़ औक़ात कुछ और न्यूरोट्रांसमीटर्स भी मौजूद होते हैं। कभी कभी तो ऐसे होता है कि जिस वेसिकल में ये है उसी वेसिकल में कोई और मौजूद है, और कभी कभी ऐसे होता है कि इस वेसिकल में यही है और एक अलग से वेसिकल है जिसमें कोई और न्यूरोट्रांसमीटर्स मौजूद हैं। तो इनकी इकट्ठे ट्रांसमिशन, ये इकट्ठे रिलीज हो रहे होते हैं, तो इस वजह से हम इनको को ट्रांसमीटर्स कहते हैं। उसमें कौन कौन से नाम आते हैं, खासतौर पे जाने पहचाने को ट्रांसमीटर आपके पास एटीपी है, इनकेफलिन्स हैं, वेजो एक्टिव इंटेस्टिनल पेप्टाइड है, न्यूरोपेप्टाइड वाई है, सब्सटेंस पी है, न्यूरोटेंसिन है और सोमेटोस्टेटिन है। ठीक है, तो ये ज़रा कुछ नाम है, ये आपको पता होना चाहिए। को ट्रांसमीटर्स होते हैं जो कि इनके साथ भी मौजूद होते हैं। वैसे कुछ ब्रेन के अंदर कुछ न्यूरॉन्स ऐसे भी हैं जो कि खालिस्तान इनको रिलीज़ करते हैं। ठीक है, खालिस्तान वेजो एक्टिव मतलब इनको रिलीज़ कर रहे होते हैं, मेन डोमिनेंट रोल इनका होता है, लेकिन यहाँ पे बहरहाल ये इनके साथ फिक्सी मारी हुई होती है उन्होंने, अभी एडजस्ट हुए हुए होते हैं, तो इनको हम को ट्रांसमीटर्स कहते हैं। ओके ओके बात। तो thank you very much, video अच्छी लगी शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।